ओम सिरी गनेश आइनमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अठारा मई बुद्वार के रासी फलक के बारे में कि इह दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेश रासी वालों के लिए बुद्दवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तों साथिसाथ उन्नती से संबंदित किसी सोब समाचार की आज आज आपको प्राप्ती होगी आद्यहत्मेक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ती का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उसका पैणाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तों साति सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता पर प्रतीबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रतिद्यूंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिन चरिया वे आदतों का विशेश रूप से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्ने आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पड़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सभी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे किरिपा भी आज आपके उपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टिदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तो साथ साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुबभम होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम हैं इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको कामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभवना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साथिसाथ आर्थिक मामलों में भी साथिनी बरतने की आपको आवश्यक्ता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़ें युवा वर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रकार का समझोता ना करें साथि साथ आज आपको अपने क्रोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवशक हैं कैई बार जल्दवाजी वे अति उतसा में बनाया गया खेल बिगड सकता हैं जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रबाबित हो सकती हैं अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लि सकते हैं इसलिए बहतर उपाए यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बजर्गों के स्वास्त का भी आपको ध्यान रखने की आवशक्ता हैं साथे साथ व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रबलता से बने हुए हैं भूमी या पाहन को लेकर भी कोई बड़ा कर्ज आपको लेना पड़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिति को ध्यान में रखकर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है दोस्तों दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शैयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मदूर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों वैपार के विस्तार संबंद ही नई संभावना प आज आपको पूरा सहयूग मिलेगा सातिसात कार्रे विस्तार की योजना भी कार्रे रूत में प्रणित होगी परंतु उस योजना पर पुन्हें परिक्षन जरूर करें सातिसात नोकरी में हलकी फुलकी परिसानियां भी आएंगी परंतु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से ढून लेंगे किसी बड़े अधिकारी या राजनितिक व्यक्ति के साथ आपकी मुलाकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परंतु के इमामलों में आपका स्वाबिमान आपकी उन्नती में चीला बना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण व्यवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परंतु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए अपने काम के प्रती एक आगरचित रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो अत्यादिक मेहनत की वज़े से ठकान वे दर्द जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं साथी साथ जादा गरिष्ट वे तला भुना भूजन खाने से भी आपको परेज करना होगा अन्यता पेट से संबंदित समस्यां उत्पन हो सकती हैं इसलिए आप सुपाच्य भूजन करें और साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक नारियल लें या दोस्तो इसके बाद आप इसे एक नारियल को कुछ दक्षणा के साथ मंदिर में जाकर भगवान श्री गनेश जी को अरपित करें और विगन हर्ता गन करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का अशिरबाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै श्री गनेश अवस्च लिखे और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद